नमस्कार, आप देख रहे हैं livelagatar, मैं हूं अरुण कुमार। अभी हम Garhwa जिले के रंका अनुमंडल मुख्यालय में हैं और हमारे साथ झारखंड मुक्ति मोर्चा के युवा प्रखंड अध्यक्ष दीपक सोनी मौजूद हैं। अगर हम इनका बात करें तो रंका अनुमंडल मुख्यालय में अब जिस हिसाब से विकास की गति तेज हुई है झारखंड मुक्ति मोर्चा की, अब उसका सराहना भाजपा के लोग भी करना शुरू कर दिए हैं। हम यूं ही बात नहीं कर रहे हैं कि Garhwa रंका अनुमंडल मुख्यालय के रबदा में भारतीय जनता पार्टी के पूर्व विधायक प्रतिनिधि कह सकते हैं संतोष तिवारी ने जमकर सराहना किया है। ऐसे में हम जानना चाहते हैं युवा प्रखंड अध्यक्ष जो दीपक सोनी हमारे साथ मौजूद हैं, क्या कहते हैं, क्या कहेंगे आप?
जैसे माननीय मंत्री श्री मिथिलेश कुमार ठाकुर जी विधायक नहीं थे दस वर्ष पूर्व, तो जो जो इस तरह का सहयोग किया जा रहा है, चाहे वह मरनी हो, चाहे शादी ब्याह हो, खेलकूद के क्षेत्र में, चाहे कोई मरीज बीमार हो, रांची से लेकर Garhwa तक उनके द्वारा विगत दस वर्षों से पिछले इस तरह का काम हमेशा करते थे। लेकिन सत्ता में आते ही माननीय मंत्री जी के द्वारा हर एक पंचायत में, प्रखंड में और अपने विधानसभा क्षेत्र में अगर किसी के यहाँ शादी हो, विवाह हो, चाहे बीमारी हो, तो इसकी सूचना अगर माननीय मंत्री जी के पास जाता है तो या तो अपने से या अपने कार्यकर्ता के द्वारा। हम लोग तो ये नहीं कह रहे हैं कि पूरा सहयोग दे ही आती मिल जाएगा, लेकिन कुछ न कुछ सहयोग ज़रूरत के हिसाब से परिवार वालों को दिया जाता है। इसी कड़ी में अभी एक डेढ़ हफ्ता पहले हम लोग रबदा गांव में आठ बजे रात के कोई उरांव जी के यहाँ हम लोग ब्रह्मभोजन में गए थे और वहाँ से पूर्व प्रखंड अध्यक्ष संतोष तिवारी जी थे। तो इसी क्रम में रबदा में हम लोग गए थे। पूर्व विधायक प्रतिनिधि भारतीय जनता पार्टी के संतोष तिवारी जी वहाँ पर मिले और इस तरह का सहयोग देखकर काफ़ी खुश हुए और वीडियो के माध्यम से अपना स्टेटमेंट खुद दिए और प्रशंसा किए माननीय मंत्री जी का, उनके कार्यकर्ता को कि इस तरह से अगर कार्य किया जा रहा है तो बहुत ही सराहनीय है। और चाहे वह शादी हो, चाहे ब्याह हो, ब्रह्मभोजन हो या शिक्षा के क्षेत्र में हो या स्वास्थ्य विभाग के क्षेत्र में हो, सिर्फ मंत्री जी को सूचना मिलता चाहिए, कार्यकर्ता को सूचना मिलना चाहिए, पंचायत अध्यक्ष के माध्यम से प्रखंड में सूचना मिलना चाहिए। तत्काल हम लोग उनके घर तक पहुंचकर संज्ञान लेकर और माननीय मंत्री जी को अवगत कराते हैं और जल्द से जल्द निराकरण करते हैं।
दीपक जी, जानना चाहेंगे कि फिलहाल जिला परिवहन पदाधिकारी के साथ आपका नोकझोंक हुआ था, उनके कर्मी पर मारपीट का भी आरोप लगाया गया था, लेकिन वो बाद में जिला परिवहन पदाधिकारी बोलते हैं कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, लेकिन मामला क्या था, हुआ परेशानी क्या था?
हुआ यह था कि शनिवार को एक महीना पंद्रह दिन के अंतराल में शनिवार को जो बाजार करने आते हैं क्षेत्र के लोग, जनता लोग रंका प्रखंड से, तो अपना बाजार करने आते हैं तो लिमिट भर पैसा लेकर चलते हैं। इसी कड़ी में जिला परिवहन के द्वारा जो है थाना मोड़ के पास चेकिंग अभियान लगाया गया और इसकी सूचना जनता के द्वारा फ़ोन के माध्यम से दिया गया कि डीटीओ के द्वारा और डीटीओ के दलाल संजय बैठा और डीटीओ के ड्राइवर के द्वारा पंद्रह से बीस हज़ार रुपया का उगाही किया जाता था और दो से अढ़ाई हज़ार रुपया का चालान काटा जाता था। तो हम लोग Garhwa में थे, जैसे ही ग्रामीण जनता फ़ोन किए, Garhwa से हम लोग रंका हैं। रंका थाना मोड़ पर जैसे ही पहुंच रहे हैं युवा मोर्चा प्रखंड कमेटी के लोग, तो हम लोग समस्या से अवगत हुआ तो दो चार पाँच दस लोग बोले कि हम लोग दस हज़ार दिए हैं, देखिए मेरे पास दो अढ़ाई हज़ार का चालान काटा जा रहा है। तो इसी बीच में हम लोग थाना में चालान कट रहा था, हम लोग जाकर पूछें तो डीटीओ द्वारा बोला गया और उनके कर्मी जो संजय बैठा थे उनसे संज्ञान लिया गया, बोले कि डीटीओ साहब का आदेश है, इसी तरह से काटा जाएगा। तो हम लोग वहाँ पर साफ तौर पर कहें कि जितना का आप चालान काट रहे हैं उतना ही पैसा लीजिए ना, ज़्यादा क्यों लग ले रहे हैं। तो इस पर मनमानी करने लगे तो हम लोग तत्काल संज्ञान में लेकर डीटीओ को बोले कि ये सब बंद कीजिए और इस चीज़ को माननीय मंत्री जी को अवगत कराएंगे कि जो सरकारी जो रेट है वो आप चालान के माध्यम से काटिए और जितना लिया जा रहा है उतना ही का चालान काटिए, पैकेट भरने के लिए नहीं आपको मनमानी करने देंगे और ये Garhwa विधानसभा में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
लगातार आपके द्वारा पूरे क्षेत्र में कह सकते हैं, आपके रंका प्रखंड के क्षेत्र में आ, सुख दुख में आप 12 बजे रात को भी तैयार रहते हैं, जो हमको सूचना मिली है, क्या है, कैसे जाते हैं आप?
जैसे सभी पंचायत अध्यक्ष अपने पंचायत में कार्य के प्रति और पार्टी के प्रति तेजी ला रहे हैं, जिस तरह से माननीय मंत्री जी विगत दस वर्षों से क्षेत्र को छोड़े नहीं और हर एक जनता के पास जाकर जब भी उनको टाइम मिलता था जाकर समस्या से अवगत होते थे और उस समय वह विधायक नहीं थे, फिर भी रांची तक उनका भरपूर सहयोग मिलता था ग्रामीण जनता का और समस्या का भी समाधान होता था। स्वास्थ्य के क्षेत्र में देख लीजिए, कोई भी व्यक्ति यहाँ से रांची जाता था तो रिम्स में उनका दो तीन आदमी हमेशा अलर्ट रहता था कि Garhwa रंका विधानसभा के क्षेत्र के लोग वहाँ पर स्वास्थ्य सुविधा के लिए जा रहे हैं, उनको जरा सा भी परेशानी नहीं होता था। आप देखें कि एक बार हारे, दो बार हारे, लेकिन फिर भी क्षेत्र नहीं छोड़े।
उनसे अभी भी मंत्री होकर और क्षेत्र का इतना दौरा कर रहे हैं कि जो विपक्ष के लोग हैं वो अकबका गए हैं कि ये दो साल के अंतराल में इस तरह से विकास किया जा रहा है मंत्री जी के द्वारा, तो अकबका गए हैं लोग कि कैसे उनको हम लोग बदनाम किया जाए, कैसे हम उनके प्रति लांछन लगाया जाए। लेकिन जनता उनके साथ है, पूरा कार्यकर्ता साथ है। जो भी समस्या आ रहा है, चाहे मरनी का हो, जीनी का हो, रोड का हो, बिजली का हो, पानी का हो, जो भी समस्या आ रहा है तत्काल हम लोग उस पर गांव में जाकर बैठक करके क्लियर करके और धरातल पर काम धीरे धीरे हो रहा है। आज देखिए रंका पुल नदी के पास माननीय मंत्री जी के द्वारा अपने निजी फंड से पियाऊ का व्यवस्था किया गया है, बिल्डिंग बनकर तैयार है और गर्मी आने से पूर्व पानी का मुहैया करा दिया जाएगा ताकि जनता उसका लाभ उठा सके। आज बिजली के क्षेत्र में हम लोग इतना उम्र हो गया, छः घंटा और आठ घंटा प्रतिदिन इंतज़ार करते थे कि हमको बिजली मिलेगा, तो प्रतिदिन दो दो घंटा गैप करके बिजली मिलता था। लेकिन माननीय मंत्री जी के अथक प्रयास से हम लोग को बिजली 20 से 22 घंटा मिल रहा है और ग्रामीण जनता इनके कार्यों के देख के काफ़ी प्रशंसा भी कर रहे हैं और जितना जल्दी हो सके और भी काम है बहुत सारा जो धरातल पर उतर रहा है। पिछले बरसात में आपको पुड़ेगड़ा जो नदी पर विगत कई वर्षों से बाढ़ आ जाता था, उधर का जनता उधरे रह जाते थे, इधर का इधरे। लेकिन हम जो है माननीय मंत्री जी को अवगत कराएं, वीडियो बनाकर भेजे और तत्काल माननीय मंत्री जी के द्वारा उस पर संज्ञान लेते हुए डीपीआर बनाया गया, टेंडर निकला और आज काम जो है लग चुका है भुवनदाहा नदी पर। सलिया रोड आप देख रहे हैं, जटिल मामला मंत्री जी डेढ़ साल के अंदर जटिल मामला को समाप्त किए,
जो कि प्रखंड से वो प्रमंडल को जोड़ता है।
हाँ, प्रखंड से प्रमंडल को जोड़ता है और काम गुणवत्तापूर्व हो रहा है, काम में बिल्कुल कोताही नहीं रह रहा है। वहाँ के सलिया के लोगों को अवगत करा दिया गया है कि संवेदक के द्वारा जरा सा भी लापरवाही बरता जाएगा, आप प्रखंड कमेटी को सूचित कीजिए, मंत्री जी को सूचित कीजिए, आपका काम जो है ढंग से किया जा रहा है उस रोड में।
क्या संदेश देना चाहेंगे आप रंका प्रखंड के लोगों को? आप
रंका प्रखंड के लोगों को हम यही संदेश देना चाहते हैं, उम्मीद और विश्वास के साथ झारखंड मुक्ति मोर्चा का सरकार बनाए हैं। माननीय मंत्री श्री मिथिलेश कुमार ठाकुर जी को विधायक बनाकर मंत्री बनाया गया है, जो माननीय हेमंत सोरेन जी मुख्यमंत्री जनता के विश्वास पर उनको मंत्री पद दिए हैं, जवाबदेही दिए हैं। जनता के सुख और दुख कभी भी अगर कोई भी दिक्कत होगा Garhwa विधानसभा के जनता के, रंका प्रखंड के जनता को हम लोग 24 घंटा एकदम एक पैर पर जनता के लिए समर्पित है। यह माननीय मंत्री जी का आदेश है और झारखंड मुक्ति मोर्चा के युवा प्रखंड कमेटी हमेशा तत्पर है।
चलिए, धन्यवाद बातचीत करने के लिए। तो ये हमारे साथ थे युवा प्रखंड अध्यक्ष रंका का, जेएमएम का, दीपक सोनी जी, और इनका कहना है कि 24 घंटा हम तैयार रहते हैं। अगर चिर परिचित मांग कर सकते हैं आपकी सलिया रोड यानी कि रंका अनुमंडल मुख्यालय के रंका चेकनाका से यानी प्रखंड मुख्यालय से प्रमंडल मुख्यालय तक जोड़ती है, जो कि अब उस पर भी युद्ध स्तर पे काम जारी है। बबंदाहा अगर हम नदी की बात करें तो वहाँ भी आ, जो शिलान्यास का कार्य किया जा रहा था, भूमि पूजन का, वहाँ पे 130 करोड़ की लागत से बनने वाली बहुत सारी योजनाओं का भी शिलान्यास हुआ, भूमि पूजन किया गया। तो ऐसे में दीपक सोनी जी हमारे साथ खास बातचीत कर रहे थे। अगर हम बात करें तो फिर से यूं ही कि भाजपा के लोग भी अब झामुमो की कार्यों को सराहना करने लगे हैं। live लगातार Garhwa से मैं अरुण कुमार।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।